हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo T one Android mobile phone में आप जो है accessibility menu setting को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये accessibility menu setting जो है ना इनेबल होने के बाद ये सेटिंग काम कैसे करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ये shortcut एंड accessibility, इस ऑप्शन पे आपको इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे ऑप्शन मिलेगा accessibility का, इसे आपको टैप करना है। अब आपको जो है ना accessibility के इस पेज में ऑप्शन मिलेगा आपको accessibility menu, इसे आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। अब यहाँ पर accessibility menu के इस पेज में आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है ना, accessibility menu shortcut ऑफ, इसके नेम के ऊपर ही आपको इसे टैप करना है, ठीक है। तो आपका एक इस तरीके से पेज आएगा, आपको इस पेज को ऊपर की साइड में स्क्रॉल करना है, तो आपको नीचे ये अलाउ का ऑप्शन मिलेगा, अलाउ करना है इसे, ठीक है। अब आपका एक पेज आएगा, इस पेज में आपको दो ऑप्शन दिखाई देते हैं, इन दोनों में से आपको कोई एक सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो मैं ऊपर वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ, ऊपर वाले बॉक्स पर राइट टिक लग जाएगा। इसके बाद आपको इसे नीचे सेव का बटन आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो आपका एक ना फ्लोटिंग एक ये जो बटन है ना आपका फ्लोट करने लगता है आपकी मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे, ठीक है। और ये आपकी accessibility menu setting आपकी इनेबल हो जाती है, ठीक है। अभी सेटिंग जो है ना यूज़ कैसे करनी है ये मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो ये कि इस सेटिंग को आप ना किसी भी पेज पे किसी भी एप्लीकेशन सब जगह यूज़ कर सकते हैं। कैसे, ये देखिए जो ये फ्लोटिंग बटन है ना, ये जो फ्लोटिंग बटन है, इस बटन को आपको टैप करना है तो आपका एक पेज ओपन होगा। इस पेज में आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। इस पेज में जो जो भी ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हैं, कोई सा भी ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जो ऑप्शन आप सिलेक्ट करेंगे वो अपना काम करेगा। जैसे मैं देखिए स्क्रीनशॉट पे दबाता हूँ तो एक स्क्रीनशॉट आ गया, ठीक है, मेरे मोबाइल फ़ोन के करंट पेज का। तो ये सेटिंग जो है ना, इस सेटिंग में अगर आप कोई भी ऑप्शन टैप करेंगे ना, वो ऑप्शन अपना काम करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप ना ये accessibility menu setting को इनेबल करके आप यूज़ कर सकते हैं अपने Vivo T one Android mobile phone में।